नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
नियोजन नीति के विरोध में संथाल परगना एक अप्रैल को बंद। Jharkhand की Hemant कैबिनेट द्वारा लाई गई नई नियोजन नीति के विरोध में संताल परगना में शुक्रवार की शाम को मशाल जुलूस निकाला जाएगा। इस दौरान Jharkhand स्टेट स्टूडेंट यूनियन ने संताल परगना में बंद का भी आह्वान किया है। Jharkhand स्टेट स्टूडेंट यूनियन का कहना है कि किसी भी सूरत में साठ चालीस की नीति नहीं चलेगी। नारा स्पष्ट है कि साठ चालीस नहीं चलता। बता दें, Jharkhand स्टेट स्टूडेंट यूनियन की मांग है कि साठ चालीस वाली नियोजन नीति को वापस लिया जाए, खतियान आधारित नियोजन नीति बने, जनसंख्या के अनुपात में आरक्षण रोस्टर जारी किया जाए, सभी विभागों में रिक्त पदों पर अविलंब नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू की जाए। गौरतलब है कि Jharkhand विधानसभा के बजट सत्र के आखिरी दिन भी Jharkhand स्टेट स्टूडेंट यूनियन और Jharkhand यूथ एसोसिएशन के बैनर तले नियोजन नीति के विरोध में विधानसभा घेराव किया गया था। इस दौरान प्रदर्शनकारी छात्रों और पुलिस के बीच झड़प भी हुई थी। पुलिस ने स्टूडेंट की भीड़ को नियंत्रित करने के लिए लाठीचार्ज किया था। वहीं आंसू गैस के गोले भी दागे गए। सरकार का तर्क है कि नई नियोजन नीति स्टूडेंट की राय पर लाई गई है। Jharkhand में अप्रैल में ग्यारह दिन बंद रहेंगे बैंक। अप्रैल माह में बैंक पूरे ग्यारह दिन बंद रहेंगे। इसमें रविवार और शनिवार की छुट्टी के अलावा पब्लिक हॉलीडे शामिल है। एक अप्रैल से तीस अप्रैल तक ग्यारह दिन बैंक बंद रहेंगे। पब्लिक के लिए यह जानना जरूरी है कि किस किस तिथि को बैंक बंद रहेंगे, ताकि समय रहते वह लोग अपनी जरूरी काम निपटा ले। बता दें, कैलेंडर के मुताबिक एक अप्रैल को ईयरली क्लोजिंग बैंक अकाउंट होता है। वहीं चार अप्रैल को महावीर जयंती को लेकर पब्लिक हॉलीडे है। वहीं सात अप्रैल को गुड फ्राइडे की छुट्टी होती है। आठ अप्रैल को महीने का दूसरा शनिवार है, इसलिए छुट्टी होगी। वहीं चौदह अप्रैल को भीमराव अंबेडकर की जयंती की वजह से छुट्टी होगी। वहीं बाईस अप्रैल को महीने का चौथा शनिवार है, इसलिए बैंक में अवकाश रहेगा। वहीं दो, नौ, सोलह, तेईस और तीस तारीख को रविवार की वजह से साप्ताहिक अवकाश है। डाक विभाग की बहाली में 80 प्रतिशत से ज़्यादा सर्टिफिकेट फर्जी। डाक विभाग के Jharkhand सर्किल में निकली बहाली की प्रारंभिक जांच में चौंकाने वाली जानकारी सामने आई है। करीब 80 फीसदी से ज़्यादा आवेदक के सर्टिफिकेट फर्जी मिले हैं। इस मामले में एक आरोपी की गिरफ्तारी भी हुई है। उसने स्वीकार किया है कि Jharkhand समेत कई राज्यों में होने वाली बहाली में उसने फर्जीवाड़ा कराया है। अब वहां की टीम उसको लेकर Jharkhand आएगी और यहां से इसका मिलान कराएगी। उसने बताया है कि वह फर्जी सर्टिफिकेट बनाने का काम वर्षों से कर रहा है। यह भी बताया गया है कि एक सिंडिकेट द्वारा इस तरह के दस्तावेज तैयार कराए गए थे। डाक विभाग के Jharkhand सर्किल में निकली बहाली की चौंकाने वाली जानकारी सामने आई है। बताया जा रहा है कि करीब अस्सी फीसदी से ज़्यादा आवेदक के सर्टिफिकेट फर्जी हैं।
देवघर में जी ट्वेंटी सम्मेलन को लेकर तैयारी तेज। देवघर में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन अब मई के पहले सप्ताह में होने की संभावना है। सम्मेलन के क्रम में मैहर गार्डन व जसीडीह सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क में कई इवेंट होंगे। संथाल परगना में आईटी सेक्टर में निवेश पर प्रेजेंटेशन होगा। वहीं डिजिटल इंडिया के तहत कैसे ग्रास रूट पर बिजनेस व सर्विस के साथ रोजगार के अवसर पर कई प्रेजेंटेशन होंगे। साथ ही देवघर से देश भर में हवाई मार्ग व रेल मार्ग की कनेक्टिविटी की सुविधा व पर्यटक उद्योग की संभावनाओं पर चर्चा भी होगी। बता दें, देवघर में जी ट्वेंटी सम्मेलन को लेकर उनतीस मार्च को दिल्ली में सूचना एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय ने इसकी विभागीय तैयारी की समीक्षा की है। इस दौरान आईटी से जुड़े विभागीय अधिकारियों के साथ साथ देश के आईटी कंपनियों के प्रतिनिधि भी शामिल हुए। Jharkhand में मौसम अलर्ट, तेज आंधी और बारिश की चेतावनी। मौसम विभाग ने शुक्रवार को Ranchi समेत मध्य भाग, बोकारो, गुमला, हजारीबाग, खूंटी और रामगढ़ के अलावा राज्य के दक्षिणी भाग, पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सिमडेगा और सरायकेला खरसावां के लिए पीक अलर्ट जारी किया है। इस दौरान इन हिस्सों में कहीं-कहीं ओलावृष्टि भी होने की संभावना है, जबकि 31 मार्च और 1 अप्रैल को राज्य के अन्य हिस्सों के लिए येलो अलर्ट की चेतावनी है। यहाँ मेघ गर्जन, वज्रपात के साथ सतही हवा चलेगी, जिसकी रफ्तार 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटा रहेगी। नियोजन नीति को लेकर गर्म है सियासत। Jharkhand में नियोजन नीति को लेकर जनवरी 2022 से ही लगातार उग्र आंदोलन जारी है। दरअसल फरवरी 2020 में हेमंत सोरेन सरकार नई नियोजन नीति लाई थी। इसमें राज्य की तृतीय एवं चतुर्थ वर्गीय नौकरियों में आवेदन के लिए Jharkhand से ही दसवीं बारहवीं पास करने की अनिवार्यता रखी गई थी। अभ्यर्थी के लिए Jharkhand के स्थानीय भाषा, संस्कृति एवं परिवेश की बुनियादी जानकारी रखना अनिवार्य किया गया था। वहीं क्षेत्रीय भाषा की सूची से हिंदी को हटाकर उर्दू भाषा को शामिल किया गया था। दिसंबर 2022 में Jharkhand हाई कोर्ट ने इसे असंवैधानिक बताते हुए रद्द कर दिया है। अब इस मसले पर Jharkhand स्टेट स्टूडेंट यूनियन ने उग्र आंदोलन की चेतावनी दी है। अभ्यर्थियों का कहना है कि सरकार ने उनकी चिंता और मांगों पर कोई सकारात्मक पहल नहीं की है। हेमंत सोरेन सरकार की उदासीनता की वजह से आंदोलन तेज किया जाएगा। इसी सिलसिले में संताल परगना प्रमंडल के सभी छह जिला मुख्यालयों में शुक्रवार को मशाल जुलूस निकाला जाएगा और एक अप्रैल को पूरे संताल परगना को बंद का आह्वान किया गया है। अप्रैल माह से बढ़ जाएगी बिजली की दरें। अगले महीने से बिजली की दरें बढ़ जाएगी। अप्रैल माह के अंत तक बिजली की नई दरें घोषित होगी। बिजली की दरों में कितनी वृद्धि करनी है, इसका फैसला निर्धारण नियामक आयोग द्वारा आयोजित जन सुनवाई के बाद तय होगा। आयोग ने जेबीवीएनएल के लिए जन सुनवाई की तारीख तय की है। इसमें एक से तेरह अप्रैल के बीच इसका आयोजन होगा। बता दें कि जेबीवीएनएल की ओर से दाखिल टैरिफ पिटीशन के आधार पर सुनवाई होगी। यहाँ अलग अलग उपभोक्ताओं से पिटीशन पर चार्ज होगी। वहीं तेरह अप्रैल के बाद कभी भी आयोग बिजली की नई दरें घोषित कर सकता है।
रिम्स में 18 दिनों में एच थ्री एन टू के सिर्फ 10 सैंपल की जांच। स्वास्थ्य विभाग के निर्देश के बावजूद राज्य में H three N two influenza virus की जांच नहीं हो रही है। राज्य के सबसे बड़े अस्पताल रिम्स में पिछले 18 दिनों में सिर्फ 10 सैंपल की जांच हुई। बता दें, माइक्रोबायोलॉजी विभाग का कहना है कि उनके पास जांच के लिए सैंपल ही नहीं आ रहा है, जबकि पर्याप्त संख्या में जांच किट उपलब्ध है। स्वास्थ्य विभाग ने 12 मार्च को सामान्य इन्फ्लुएंजा के बढ़ते मामले और एच थ्री एन टू का मामला सामने आने के बाद रिम्स व एमजीएम जमशेदपुर को जांच का निर्देश दिया था। निर्देश मिलने के बाद रिम्स द्वारा एक सौ बानवे जांच किट मंगवाया गया था। सोना सोबरन धोती योजना के पैंसठ लाख लाभुकों को नहीं मिला लाभ। पिछले साल पैंसठ लाख गरीबों को मिलने वाली सोना सोबरन धोती लुंगी साड़ी योजना का लाभ अब तक लाभुकों को नहीं मिल पाया है। वहीं दूसरी ओर धोती साड़ी वितरण योजना के लिए वित्तीय वर्ष 2023-24 में 600 करोड़ रुपए के व्यय का प्रावधान किया गया है। सरकार की ओर से इस योजना की शुरुआत 16 अक्टूबर 2021 से की गई थी। इसके तहत राज्य के बीपीएल कार्डधारियों को एक वर्ष में दो बार दस दस रुपये में धोती, लुंगी व साड़ी देने का प्रावधान है। खाद्य आपूर्ति विभाग की ओर से संचालित होने वाली इस योजना को शुरू हुए तीन साल हो गए हैं। साइबर अपराधियों ने कृषि लोन के नाम पर की ठगी। Jharkhand के गुमला जिले के घाघरा थाना क्षेत्र के खपिया गांव के दंपति से कृषि लोन व ट्रैक्टर दिलवाने के नाम से गूगल पे ऐप के जरिए ठगी की गई। कृषि विभाग का पदाधिकारी बनकर साइबर ठग ने दंपति से ठगी की है। कृषि विभाग का पदाधिकारी बनकर उनचास हजार चार सौ रुपये की ठगी की गई। झांसे में रहकर इनसे पैसे ऐंठे गए। बता दें, गुमला के एक दंपति से साइबर अपराधियों ने ट्रैक्टर देने के नाम पर सत्रह हजार तीन सौ रुपये अपने खाते में डलवाया, लेकिन पैसा देने के बाद भी पेंडिंग कहकर फिर पंद्रह हजार रुपये डालने की बात कही। वहीं ट्रैक्टर देने व ट्रैक्टर के पेपर बनवाने के नाम से पहले इक्कीस सौ रुपये अकाउंट में डलवाया गया। पश्चिमी सिंहभूम में वाहन की चपेट से महिला आरपीएफ की मौत। पश्चिमी सिंहभूम जिले के चक्रधरपुर चाईबासा मुख्य मार्ग उलीडीह पेट्रोल पंप के समीप भारी वाहन की चपेट में आने से एक महिला आरपीएफ की मौत हो गई। यह घटना अहले सुबह करीब पाँच बजे की बताई जा रही है। वहीं घटना को अंजाम देने के बाद चालक वाहन को लेकर घटनास्थल से फरार हो गया। इस घटना की सूचना मिलते ही पुलिस पहुंची और मामले की छानबीन में जुट गई है। जानकारी के अनुसार चक्रधरपुर शहर के पोटका निवासी आरपीएफ सब इंस्पेक्टर शिवचरण तिजू की धर्मपत्नी 45 वर्षीय गोपा तिजू आरपीएफ चाईबासा में पोस्टिंग थी। रोजाना की तरह शुक्रवार की अहले सुबह स्कूटी से सवार होकर ड्यूटी करने के लिए चाईबासा जा रही थी। जमशेदपुर में एक कोरोना पॉजिटिव जबकि एच थ्री एन टू के चार संदिग्ध मिले। Jharkhand के पश्चिमी सिंहभूम जिले में गुरुवार को फिर एक मरीज में कोरोना संक्रमण की पुष्टि हुई है। मानगो के रहने वाले तीस वर्षीय पुरुष का इलाज टाटा मोटर्स अस्पताल में चल रहा है। जिले में कोरोना संक्रमण के कुल बारह सक्रिय मामले हैं। वहीं इन्फ्लुएंजा नए वायरस एच थ्री एन टू के चार संदिग्ध मरीज मिले हैं। सभी का इलाज टाटा मोटर्स अस्पताल में चल रहा है। जिले में इन्फ्लुएंजा के नए वायरस एच थ्री एन टू के पाँच मरीजों की पुष्टि हो चुकी है।
नोवामुंडी में नक्सलियों ने मचाई लूट। Jharkhand के पश्चिमी सिंहभूम जिले के मेबड़ा जामदा ओपी क्षेत्र के परम बालजोड़ी गांव के पास जंगल स्थित डीके घोष कंपनी की विस्फोटक रखने वाली मैगनीज अथवा घर पर गुरुवार की मध्य रात्रि लगभग 12 से 1 बजे के बीच भाकपा माओवादियों ने धावा बोलकर भारी तादाद में डेटोनेटर व अन्य विस्फोटक सामग्री लूटकर फरार हो गए। नक्सली जिस बारूद के बड़े भंडार को लूटने आए थे उसमें वह सफल नहीं हो पाए। कंपनी ने विस्फोटक से संबंधित बारूद का बड़ा खजीरा वहां नहीं रखा था। कुछ डेटोनेटर व अन्य विस्फोटक सामग्री ही उपलब्ध था। परम बालजोड़ी गांव क्षेत्र स्थित विस्फोटक रखने वाले स्थल की सुरक्षा उसी गांव के प्राइवेट सुरक्षा गार्ड के जिम्मे बताई जा रही है। वित्तीय वर्ष 2022-23 का आखिरी दिन आज। वित्तीय वर्ष 2022-23 का 31 मार्च को आखिरी दिन है। इस मौके पर सरकारी खजाने से निकलने वाली राशि पर विशेष नजर रखी जा रही है। वित्त विभाग ने रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के निर्देशों का हवाला देते हुए सभी जिलों को रात 10 बजे तक बैंक खोलने को कहा है। इसके अलावा ट्रेजरी में सभी बिल ऑनलाइन मोड में दोपहर तीन बजे तक ही स्वीकार करने का निर्देश दिया गया है। धन्यवाद। नियोजन नीति को लेकर संथाल परगना एक अप्रैल को बंद का आह्वान किया गया है। इससे आप कितना सहमत हैं, हमें आप कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। Thank you.